कुश्चन करें देखी यहां पर स्क्रीन पर दिया गाया कुश्चन है कि एक व्यक्टी सेविंग दरपन से 20 cm की दूरी पर इस्तित है यदि उस सेविंग दरपन की फोकस दूरी जो है 80 cm है तो बनने वाले प्रतिविंब की दूरी वे उसकी आवर्धन चमता ग्याद करो चैए यह हमें ग्याद करना है तो यहां पर जो दिया गाया है उसके अंदर क्या दिया गाया है कुश्चन में तो यहां पर हमको दे रखा है कि सेविंग दरपन में जो व्यक्ती है वो 20 cm की दूरी पर बैठा दया हुआ यह कहा रहा है कि focus दूरी F की value, किसके लिए? saving दरपन, आउतल दरपन है, और आउतल दरपन के लिए focus दूरी क्या होती है? negative होती है, कितनी दिर रखे उसने? 80 cm, ठीके? अब यह कहा रहा है कि हमें क्या ग्याद करनी है? V की value करो, और उसकी आवर्धन शंता ग्याद करो, ठीके? यह दो चेजे हमें ग्याद करनी हैं, हम सबसे पहले यहाँ पर क्या करेंगे? हम लोगों ने अभी देखा था, दरपन सुत्र, तो सबसे पहले हम यहाँ पर लगाएंगे दरपन सुत्र, तो जब हम दरपन सुत्र लगाते हैं, तो 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U, यह हमने formula लिया था, इस formula के अंदर हम value को put करेंगे, हमें निकालना क्या है? V, तो इस वाली value को इधर भेजते हैं, 1 upon V is equal to 1 upon F, यह plus का है, तो minus हो जाएगा 1 upon U, ठीके, इस परकार से लिखेंगे हम, value को put करते हैं, 1 upon V is equal to 1 upon F, F केतना दे रखा है, तो minus 80, minus यहाँ पर, यहाँ पर रखते हैं, 1 upon minus 20, minus minus क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, 1 upon V is equal to 1 upon minus 80, plus 1 upon 20, ठीके, अब इसका हम क्या लेंगे, LCM, ठीके, तो जब हम इसका LCM लेंगे, ठीके, तो 1 upon V is equal to, यहाँ पर क्या जाएगा, 80, 80 एक बर जाएगा, प्लस, यह कितनी बर जाएगा, 4 बर, सोरी, minus का, यह minus का, और यहाँ जाएगा, प्लस का 4, ठीके, 1 upon V is equal to, यहाँ पर क्या जाएगा, 3 वटे, 80, और V को पर लेंगे, तो यह भी change हो जाएगा, 80 वटे, 3 is equal to, यहाँ पर हम 3 का भाग देंगे, 26 बर जाएगा, ठीके, वह दो बर सिदा-सिदा गाए, हमार बास 6 बर, बच गया कतना, 20 और फिर 6, 7, यहाँ जाएगा किसमें, सेंटिमेटर में, और यह value किसमें आएगी, positively value आईगी, इसका मतलब V का जो मान है, वो दरपन के पीछे, जो परतिविम्ब है, वो दरपन के कहां बनेगा, पीछे बनने वाला है, यह हमें यहाँ से प्रूव हो गया, ठीके, अब हम हमें निकालना है क्या, आवर्धन M की value, तो हमने देखा M is equal to, ठीके, तो हमने यहाँ निकालता है M is equal to, minus sign यहें के यहीं लगाएंगे, V की value यहाँ से रखते हैं, 26.67, अपोन U की value हम यहाँ से रखते हैं, minus 20, तो minus से, minus क्या हो जाएगा, plus, ठीके, तो M की value जो है, वो आजाएगा 26.67, अपोन कितना, 20, ठीके, यह हो जाएगा, अब हमें 20 का इसमें भाग देना है, तो यह आजाएगा 1.33, ठीके, पीछे कोई sign नहीं आएगा, क्योंकि यह भी दूरी centimeter में है, और यह भी दूरी किसमें है, centimeter में, ठीके, तो centimeter से centimeter क cancel हो जाएगा, आवर्धन का कोई मात्रक नहीं आएगा, यह जो value आई हमारे पास, वो किसमें आई, प्लस में, और जब मैंने कहा था, कि जब M की value धनात्मक हो, एक से अधिक हो, तो हम ले सकते हैं, प्रती भिम्ब की प्रकर्ती, ठीके, प्रती भिम्ब की प्रकर्ती, ठीके सिर्फ हमें इस value की देखना है, M की value यह, और इस से हमें पता चल जाएगा, प्लस दिखा, तो हम लिखेंगे सीधा, सीधे के साथ हमें आभासी, और एक से अधिक दिखा, तो वस्तू से बढ़ा, कितना बढ़ा हो गया यह से, लगभग सवाब, ठीके, तो 1.33, ठीके, तो 1 पट तीन बाग बढ़ा होगा, क्लियार, ठीक, यह उतार लोगा